Assalamualaikum viewers, आज हम फ्राई चिकन का बहुत ही सिंपल सा पुलाव बनाने जा रहे हैं जो कि बहुत ही जल्द बन जाता है और जिसका खाने में बहुत ही यूनिक और यमी सा टेस्ट है। तो अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलें बिना टाइम ज़ाया किए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें मैंने थ्री फोर्थ कप यानी तीन बटा चार कप कुकिंग ऑयल का ऐड किया है। अब इसमें हाफ़ के जी चिकन ऐड करेंगे और इसे मीडियम लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि इसकी एक तो जो है वो स्मेल ख़त्म हो जाए और इसका हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए। पुलाव के आलमोस्ट इंग्रेडिएंट्स तो सेम ही होते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा स्टाइल चेंज कर दिया जाए तो डेफिनेटली जायका भी थोड़ा सा बदल जाता है। इस पुलाव में चिकन में थोड़ा सा रोस्टेड टच आ जाता है जो बहुत अच्छा लगता है। अब चिकन को 10 मिनट फ्राई करने के बाद इसे मैंने एक अलग प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी ऑयल में दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज ऐड की है और इसे मीडियम लो फ्लेम पे हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे। और अब इस स्टेज पर इसमें थोड़े से गरम मसाले ऐड करेंगे, जिसमें वन टीस्पून ज़ीरा, साबुत काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, दालचीनी का तकरीबन एक इंच का टुकड़ा, लौंग दस से बारह अदद और बादियान ख़ताई के दो फूल वो इसमें ऐड करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसको भी प्याज के साथ फ्राई करेंगे मीडियम लो फ्लेम पर। अब इस फ्राई किए हुए प्याज में चिकन ऐड कर देंगे और इसे भी मज़ीद एक से दो मिनट के लिए प्याज के साथ फ्राई करेंगे और यूँ साथ साथ चम्मच हिलाते जाएंगे ताकि जो चिकन है वो स्टेज पे है वो नीचे लगना शुरू हो जाता है। अब तीन से चार मिनट के बाद फ्राई करने के बाद चिकन को इसमें डेढ़ टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे और इसे भी एक से दो मिनट के लिए चिकन में हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे, लेकिन जलाएंगे नहीं। अब यहाँ आप फ्राई करने के साथ साथ अगर चाहें तो थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दें ताकि जो मसाला है वो हमारा वो जलने की तरफ ना जाए। अब इस स्टेज पर हम काली मिर्च ऐड करेंगे जो कि वन टीस्पून है और नमक जो है वो टू टेबल स्पून के बराबर मैंने ऐड किए हैं। आप अपना चावलों के हिसाब से देख लीजिएगा। नमक ऐड करने के बाद अब इसमें बारी आती है हमें पानी डालने की। तो यहाँ मैंने चार गिलास पानी मैयर करके रखे हुए हैं क्योंकि मैं दो गिलास चावल बना रही हूँ और मैंने चावल के एक गिलास को डेढ़ गिलास पानी लगाया है और बाकी का एक गिलास चिकन को गलाने के लिए इसमें ऐड किया है।
अब यहाँ पर फ्लेम जो है वो हाई करेंगे और पानी के उबलने का इंतज़ार करेंगे। पानी के उबलने के बाद जो फ्लेम है वो लो कर देंगे और तकरीबन चिकन के गल जाने तक इसको पकाएंगे। अब जो चिकन है वो बहुत अच्छा सा गल चुका है और तकरीबन इसको गलाने के लिए मुझे 10 मिनट लगे हैं और ये बहुत अच्छा सा टेंडर हो चुका है। अब इसमें चावल ऐड करेंगे। जैसा कि मैंने पहले बताया कि मैं दो ग्लास चावल बना रही हूँ, जिसको मैंने 20 से 25 मिनट पहले दो से तीन पानी धो के भिगो के रख दिया था। अब इन चावलों का पानी निकाल लेंगे और इसे चिकन में इस तरह ऐड कर देंगे। बस ये थोड़ा सा हम इस बात पे ज़रा फोकस करेंगे कि जो चावलों का पानी है वो चिकन में ना जाए, यानी चावलों को बिल्कुल खुश्क करके जो है वो हम चिकन में ऐड करेंगे। अब यहाँ पे हम मिक्स करेंगे चावलों को और फ्लेम को हाई करेंगे और पानी के उबलने का इंतज़ार करेंगे। पानी तकरीबन जो है वो उबलना स्टार्ट हो गया है। अब यहाँ पे जो फ्लेम है वो मीडियम पे ले आएंगे और पानी को बिल्कुल खुश्क होने देंगे। अब जो चावल हैं वो बिल्कुल दम के लिए रेडी हैं। और यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के जो हैं वो टमाटरों के स्लाइस लिए हैं, उन्हें इसके ऊपर ऐड किया है। चावलों के ऊपर हरी मिर्चें कटी हुई ऐड की हैं और साथ में मैं इसके लीमू के स्लाइसेस हैं वो ऐड कर रही हूँ। और यूँ हमारे जो चावल हैं वो दम के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तकरीबन इनको 10 से 12 मिनट का दम देंगे और 10 से 12 मिनट के बाद जो चावल हैं वो बहुत अच्छे से रेडी हो चुके हैं। देखिए इनकी कितनी प्यारी लुक आई है और खुशबू भी बहुत प्यारी आ रही है। तो अब मिक्स को मिक्स करेंगे। आप इसकी लुक देख सकते हैं, चावलों की बहुत अच्छी लुक आई है। अब बारी आती है इसकी मिक्सिंग की। यूँ नीचे से चावल उठाएंगे और ऊपर ला के छोड़ देंगे और यूँ हर साइड से यही प्रोसीजर हम करेंगे। यूँ चावल हमारे बिल्कुल रेडी हैं और हर जो चावल है वो एक दूसरे से अलग-अलग है और बहुत खिले हुए चावल बने हैं। तो आप खुद ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसे मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।